किसी भी एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर रहे होते हो तो सबसे पहले चीज होती है that is कि क्या आप उस एग्जामिनेशन के लिए एलिजिबल हैं। तो हाल ही में हमारा CDS 2 2024 का एग्जामिनेशन हुआ था। सो बहुत सारे बच्चों ने इस एग्जामिनेशन को क्रैक कर लिया है अपनी स्कोर लगाकर, एंड बहुत सारे बच्चे हैं जो इस एग्जामिनेशन के अंदर पास नहीं हुए। सो, हार नहीं माननी है, हमने एक बार फिर से खड़े होना है एंड CDS 1 2025 के लिए तैयारी करनी है। बट सबसे पहला सवाल आता है कि क्या आप CDS 1 2025 के लिए एलिजिबल हैं कि नहीं। सो, आज की वीडियो के अंदर हम जानेंगे कि क्या आप CDS 1 2025 के लिए एलिजिबल हैं, क्या आपकी एज लिमिट फॉल करती है, सीडीएस एग्जामिनेशन को देने के लिए क्या आप एलिजिबल हैं कि नहीं, उसके बारे में बात करेंगे। तो आपको पता है सीडीएस एग्जामिनेशन जिसको हम कंबाइंड डिफेंस सर्विसेज कहते हैं, तो उस एग्जामिनेशन को क्लियर करने के बाद यहां पर चार तरीके से आप जो इंडियन आर्म फोर्सेस को ज्वाइन कर सकते हैं, that is IMA, INA, AFA and OTA. ठीक है जी। तो सबसे पहले अगर हम बात करें आईएमए की, इंडियन मिलिट्री एकेडमी, इसको ज्वाइन करने के लिए जो एज लिमिट होती है that is 19 to 24। ठीक है जी, 19 से 24 साल का बच्चा जो है यहाँ पर स्टूडेंट जो 19 से 24 साल का वो ज्वाइन कर सकता है आईएमए को। अब यहाँ बात करते हैं कि इसके लिए एलिजिबिलिटी क्या होती है, that is not born not earlier than 2 जनवरी 2000 पहले, 2 जनवरी 2002 से पहले आप पैदा नहीं होना चाहिए एंड 1 जनवरी 2007 के बाद आप पैदा नहीं हुए होने चाहिए, तब आप आईएमए के लिए एलिजिबल हैं। वहीं अगर हम बात करें आईएनए की, तो इसके लिए भी जो एज लिमिट है that is 19 to 24। इसके लिए जो हमारे को जो है रिक्वायर्ड होती है that is कि not born earlier 2 जनवरी 2002, ठीक है जी, 2 जनवरी 2002 से पहले नहीं पैदा होना चाहिए एंड 1 जनवरी 2007 के बाद नहीं पैदा होना चाहिए, तब आप जो है आईएनए के लिए एलिजिबल है। ठीक है जी। वहीं अगर हम बात करें एएफए की, ठीक है जी, एयरफोर्स एकेडमी जिसको हम कहते हैं, उसकी अगर हम बात करें तो इसके लिए जो एज लिमिट होती है that is 20 से 24 साल, 20 से 24 इयर्स जो है यहां पर एलिजिबिलिटी होती है आपकी एएफए की। ठीक है जी। इसके अंदर जो एलिजिबिलिटी होती है, अगर आप 2 जनवरी 2002 से पहले नहीं पैदा हुए होना चाहिए एंड 1 जनवरी 2006 के बाद नहीं पैदा हुए होना चाहिए, तब आप जो है एएफए के लिए एलिजिबल होते हैं। नेक्स्ट अगर हम बात करें ओटीए की, तो ओटीए के अंदर जो एज लिमिट रिक्वायर्ड होती है that is 19 to 19 to 25। ठीक है जी, 19 से 25 साल तक की उम्र होती है इसके लिए जो रिक्वायर्ड होती है। इसके अंदर आपकी जो उम्र है, मतलब जो आप पैदा हुए हैं 2 जनवरी 2001 से पहले नहीं पैदा होना चाहिए एंड 1 जनवरी 2007 के बाद नहीं आपकी जो है पैदा हुए होना चाहिए। ठीक है जी, 2 जनवरी 2001 से पहले नहीं एंड 1 जनवरी 2007 के बाद नहीं पैदा होना चाहिए, तब आप जो ओटी के लिए एलिजिबल होते हैं। ठीक है जी। सो ये एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होता है एंड अगर आप इनमें से किसी भी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया फॉलो करते हैं तो आप जो CDS 1 2025 के एलिजिबल है। एंड बहुत जल्द जो है SSB guide defence academy CDS के लिए पेड बैच लॉन्च करने वाली है। यहां पर आपको जो है सिर्फ दो तीन दिन का हमारे को टाइम देना है एंड हम जो है बहुत अच्छी न्यूज़ के साथ आपके लिए प्रेजेंट करेंगे। एंड मैं आपसे वादा करता हूँ ये बैच एक नंबर बैच होने वाला है। यहाँ पर लास्ट मोमेंट पे भी हमने यहाँ जो लास्ट की क्लासेस चलाई थी, लेकिन ये जो बैच होने वाला है आप भरोसा रखिए एक नंबर तरीके से आपकी पढ़ाई होगी and you will remember our name. जब आप एग्जामिनेशन में बैठेंगे आप याद करेंगे। ठीक है बच्चे, सो I hope आपको वीडियो पसंद आई हो। पसंद आई तो लाइक जरूर करना एंड अगर आप इस चैनल के ऊपर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलेगा। जय हिंद, जय भारत।